तुम्हें क्या चाहिए?
तुम्हें यहाँ शिकायत करने के लिए बुलाया है। मैं बहुत परेशान हूँ।
क्या तुम्हारा हो गया? मैं जा रही हूँ।
मेरी बात सुनो, तुम्हारी वजह से मुझे परेशानी हो रही है, मुझे देश छोड़ के जाना पड़ रहा है। मेरे कंपटीटर्स मेरा जीना हराम कर रहे हैं, मुझे और पैसे चाहिए। क्या तुम्हें ज़रा भी अंदाज़ा है उस रिश्वत वाले केस को दबाने के लिए उन्होंने कितने पैसे मांगे हैं?
मेरे पास जो था मैंने सब दे दिया।
उतने काफ़ी नहीं है।
um, पेट्रो पूछ रहा है तुमने मसाले कहाँ रखे हैं? क्या तुम उसे बता सकती हो कहाँ रखे हैं?
अब इसे ये भी मैं ही बताऊं। जरा ध्यान से देखो, तुम्हें मिल जाएगा। आंखों का इस्तेमाल करो।
वो बेचारा हर जगह ढूंढ चुका है।
मेरे बिना कोई कुछ काम नहीं कर पाता। आज इसे सबक सिखाती हूँ।
अब मैं चलती हूँ।
हाँ बिल्कुल। अगर तुम्हें कुछ पूछना है या कुछ डिस्कस करना है तो हम कभी भी डिस्कस कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं बिज़ी हूँ, लेकिन लंच पर या तुम्हें जैसा सूट करे, जैसा तुम चाहो। क्या ख्याल है तुम्हारा? क्या तुम फ्री रहोगी?
हाँ, अगर मुझे कुछ पूछना होगा तो मैं पूछ लूंगी।
Ana, क्या हुआ? जान, आखिर क्या हुआ? तुम्हारी ड्रेस को क्या हुआ है?
क्या तुम भूल गए हो डेनिस?
Ana,
ये मेरी लकी ड्रेस है। ये ड्रेस मैंने माय फोर्ट्रेस शो में पहनी थी और मेरा वो एपिसोड कितना सक्सेसफुल हुआ था, सबने मुझे कितना पसंद किया था।
Ana,
पहली नज़र में अपना बना लिया था। मुझे ऑडियंस से कितना प्यार मिला था। मैं हमेशा ये ड्रेस पहने रखूंगी।
तुम्हें ठंड लग जाएगी, बाहर आओ।
नहीं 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 नहीं, मैंने कहा ना मैं बाहर नहीं आऊंगी।
Ana, Ana,
सारे एक्यूजेशंस, मैं किसी चीज़ के लिए गिल्टी नहीं हूँ। मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। क्या तुम मेरी बात सुन रहे हो?
नहीं, तुमने कुछ नहीं किया है।
मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है।
तुम बेकसूर हो, मैं इस बात को मानता हूं, तुम बेकसूर हो। काम डाउन, आ जाओ, मैं तुम्हारे साथ हूं। चलो आ जाओ, आराम से, आराम से। मैं यहीं पर तुम्हारे पास। जल्दी से टॉवल्स लाइए और डॉक्टर को बुलाइए, हमें Ana को चेक करवाना होगा।
अरे जब मैंने उसे देखा था मैं तो तभी समझ गई थी वो आज कुछ करने वाली है। जानती हो, उसकी आंखें एकदम लाल हो गई थी और उसकी ड्रेस पूरी तरह उसके बदन से चिपकी हुई थी। वो बिल्कुल जूलियट या किसी प्रिंसेस की तरह खूबसूरत लग रही।
प्लीज तुम्हें ऊपर वाले का वास्ता, चुप हो जाओ जाना, तुम ये क्या बोले जा रही हो? कैरोलिना, तुमने तो देखा ही है ना कि इस वक्त किस स्ट्रेस से गुजर रही है वो। अगर तुम उसे अपने
उसे इस वक्त इलाज की जरूरत है।
मुझे नहीं लगता कि स्कैंडल उस पर इस तरह से हावी हो जाएगा। मैं उसे बहुत स्ट्रांग औरत समझती थी।
चिंता की कोई बात नहीं है, आपकी बहू जल्दी ही ठीक हो जाएगी। फिजिकली वह एकदम ठीक है और जो भी उसके साथ हुआ है वह सिर्फ स्ट्रेस की वजह से हुआ है, लेकिन वह बहुत यंग है, इसीलिए जल्दी ही सदमे से बाहर उभर आएगी। अभी उसके लिए सबसे ज़रूरी है वो अच्छे से खाए और आराम करे।
अब मुझे यह बताइए डॉक्टर कि उसकी मेंटल स्टेट कैसी है?
आपकी बहू का नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है। मैंने उसे सेडेटिव्स दे दिए हैं, अब वो सो रही है, लेकिन कुछ दिनों तक उसे सेडेटिव लेने होंगे। मैंने मेडिकेशन का प्रिस्क्रिप्शन आपके बेटे को दे दिया है।
अ, मैं सारी दवाइयाँ मंगवा लेती हूँ।
हाँ प्लीज़ मंगवा लीजिए और उसके साथ रहिएगा ताकि उसे अकेला महसूस ना हो और वो पॉजिटिव फील करे।
हाँ, ये तो हम सब जानते हैं।
इसके अलावा मैं आपको सलाह देना चाहता हूँ कि आप किसी साइकोलॉजिस्ट से कंसल्ट कर लीजिए। जी बिल्कुल, एक बार उसे दिखा लीजिए, क्योंकि आज जो उसके साथ हुआ है वो उसके लिए फर्स्ट वार्निंग है। अगर आपने अभी इस सिचुएशन को कंट्रोल नहीं किया तो हालात और भी बदतर हो सकते हैं।
आप कहना क्या चाहते हैं?
मैं आपको डराना नहीं चाहता, लेकिन वो अपने आप को नुकसान पहुंचा सकती है। इसका एक नतीजा ये भी हो सकता है कि वो सुसाइड करने की कोशिश करे,
ओह,
लेकिन ये सब होने से रोका जा सकता है क्योंकि आपके पास अभी भी वक्त है।
Thank you doctor.
मुझे तो यकीन नहीं हो रहा, सिर्फ एक गलती की वजह से उसका पूरा करियर बर्बाद हो गया। बेचारी आना।
मुझे समझ में नहीं आता उससे ऐसी गलती कैसे हो गई। मेरा मतलब है आना को इंग्लिश अच्छी से आती है।
सूर्याना वो भी एक इंसान है, गलती किसी से भी हो सकती है। उसका साथ देने के बजाय उन रिपोर्टर्स ने उस पर सवालों की बौछार कर दी। आना इतने अमीर आदमी की बीवी है, फिर भी वो घर में नहीं बैठना चाहती थी। उसने जिद पकड़ी हुई थी कि उसे टीवी पर काम करना है। इसमें कोई बुरी बात नहीं है। कोई बात नहीं, बुरा वक्त जल्दी ही गुजर जाएगा। एक बार ठोकर लगने से कोई हार नहीं जाता। वो जल्दी ही अपनी खोई हुई इज्जत वापस हासिल कर लेगी।
हाँ भाभी,
मैं जानती हूँ वो ऐसा कर सकती है।
मैं देखती हूँ कौन आया है।
इस वक्त आप यहाँ? सब ठीक तो है ना?
Good morning.
क्या हुआ है?
मैं ये आपको फ़ोन पर नहीं बताना चाहती थी।
क्या ये आना के बारे में है?
पहले आप शांत हो जाइए। उस पर इस सिचुएशन का बहुत बुरा असर हुआ है, नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है।
क्या वो अस्पताल में है?
उसे अस्पताल जाने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ दी हैं और उसे आराम करने के लिए कहा है। डॉक्टर ने यह भी कहा है कि उसे एक साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है। हम सबको इस वक्त उसके साथ रहना होगा। आप सब लोग हमारे घर क्यों नहीं आते? मैं यहाँ सबको इनवाइट करने आई हूँ। आप उसके साथ रहेंगे तो अच्छा होगा।
हम्म, हाँ हाँ, हम ज़रूर आएंगे।
मुझे अपनी माँ पर तरस आ रहा है और डेनिस के घर वालों पर भी। वो सब उसके लिए परेशान है, लेकिन वो इसके लायक नहीं है। मैं तुमसे बहुत प्यार करती थी याना, तुम्हारे लिए कुछ भी करने को तैयार थी, लेकिन तुमने मेरी उन फीलिंग्स को मार दिया। जानती हो इस वक्त तुम जितनी भी तकलीफ से गुजर रही हो, मैं तुम्हें और तकलीफ पहुंचाने से पीछे नहीं हटूंगी। मैं हर नाइंसाफ़ी का बदला लूंगी। ये बदला सिर्फ मेरे लिए नहीं, उन सब के लिए ले रही हूँ जिनके साथ तुमने धोखा किया है।
अब तुम कैसा फील कर रही हो?
हम्म, अच्छी हूँ, बेटर फील कर रही हूँ।
अच्छी नींद के बाद अच्छा ही लगता है।
क्या तुम निकल रहे हो?
हाँ, मेरी एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग है आज। मैं फ्री होते ही तुम्हें कॉल करूँगा। प्रॉमिस करो तुम अपना ख्याल रखोगी। तुम्हें आज रेस्ट करना होगा। चाहो तो कोई मूवी देख सकती हो, जैसे तुम्हारे वेकेशंस हो।
सॉरी, वो भी कल के लिए। मैंने कुछ भी नहीं किया है।
कोई बात नहीं।
नहीं, मैं सच में एम्बैरेस्ड हूँ। मैंने कंट्रोल लूज़ किया, ऐसी कुछ चीज़ें की जो नहीं करनी चाहिए थी। पता नहीं ऐसा क्यों हुआ।
<laughs> घर में सब जानते हैं तुम्हारे साथ क्या हुआ, कोई तुमसे नाराज़ नहीं है।
सच में?
हाँ, परिवार इसलिए तो होता है, मुश्किल वक्त में काम आ सके, सहारा दे सके। फिर चाहे कुछ भी हो जाए, तुम तुम्हें याना पर भी गुस्सा नहीं करना चाहिए। उसने ये सब जानबूझकर नहीं किया था। कॉल करो उसे, बात करो उससे। इनफैक्ट तुम्हारे पास तो एक वजह भी है। आज उसका डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में पहला दिन है। अगर तुम उसे कंग्रेचुलेट करोगे तो उसे अच्छा लगेगा।
क्या वो सच में काम कर रही है? और चैनल में उसके ऑब्लिगेशंस का क्या? क्या उसे और दो हफ्तों के लिए काम नहीं करना?
कैरोलिना और मैंने इस बारे में बात कर ली है, सब सॉर्ट आउट हो गया है। तो क्या तुम उसे कॉल करके कंग्रेचुलेट करोगी?
हाँ ज़रूर।
याना को फ्री करने के लिए शुक्रिया।
शुक्रिया की ज़रूरत नहीं है। वो इतनी अच्छी एम्प्लॉय थी कि मैं उसे कहीं जाने नहीं देना चाहती थी। वो बहुत ही रिस्पॉन्सिबल और स्मार्ट है, लेकिन ऐसे एम्प्लॉय को आगे बढ़ाने के लिए सपोर्ट करना चाहिए।
हाँ, वो काफ़ी गिफ्टेड है।
चाहे वो कितनी भी टैलेंटेड क्यों ना हो, लोगों को यही लगेगा कि उसे तुम्हारी वजह से डिपार्टमेंट में जॉब मिली है, क्योंकि वो तुम्हारी बीवी की बहन है।
कोई बात नहीं, मैं ये सब हैंडल कर लूँगा। मुझे कोई और बात सता रही है। एना और याना के बीच में काफ़ी दिनों से झगड़ा चल रहा है।
हाँ, उनके झगड़े भी आए दिन सुनती रहती हूँ। कंपनी में हर किसी का कहना है कि आना याना के साथ सौतेला जैसा व्यवहार करती है।
क्यों?
मुझे कैसे पता होगा? मेरे मन में अक्सर ये ख्याल आता है कि अब वो दोनों बहनें एक साथ ऑफिस में काम करने वाली, आए दिन नया तमाशा खड़ा हो सकता है। क्या तुम्हें डर नहीं लगता?
हाँ, नहीं, ये ऑफिस है। एना और याना कोई छोटे बच्चे नहीं है जो मैं उन्हें समझाता फिरूं। मेरे ख्याल से ऑफिस में दोनों का साथ में काम करना अच्छा रहेगा। हो सकता है अपनी बहन के साथ इतना वक्त बिताने के बाद वो अपना टीवी का डिप्रेशन भूल जाएगी। मुझे उम्मीद है सब अच्छा होगा।
गाइस, आज से याना हमारे साथ इस डिपार्टमेंट में काम करने वाली है।
हाय,
हेलो,
मुझे खुशी है कि तुम सेलेक्ट हो गई। मैं जानता था।
थैंक यू.
मैं थोड़ी देर में तुम्हें बता दूंगी कि तुम्हारा टेबल कौन सा रहेगा। फिलहाल तुम आना के टेबल पर बैठ सकती हो। डेनिस ने कहा है अभी वो कुछ दिन काम पर नहीं आएगी। नज़ार, आज याना के यहाँ आने की खुशी में तुम हमें कॉफ़ी पिला सकते हो। मेरे ख्याल से याना भी कॉफ़ी के लिए मना नहीं करेगी।
अच्छा, मेरे पास एक आइडिया है। मेरा जन्मदिन आने वाला है। तुम जानती हो मुझे सेलिब्रेट करना अच्छा नहीं लगता, लेकिन इस साल मैंने सोचा है कि मैं मैं एक पार्टी ऑर्गेनाइज करूंगी। इसी बहाने गैदरिंग भी हो जाएगी हम सब की।
ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है भाभी। ये भी तो काफी दिनों से वहां नहीं आई।
तुम्हें क्या लगता है मेरी बच्ची?
जो करना है करो, ये तुम्हारा बर्थडे है।
इतना स्ट्रेस लेना बंद करो बेटा। मुझे यकीन है कुछ दिनों बाद लोग इस बारे में भूल ही जाएंगे।
कुछ दिनों में ये पुरानी खबर हो जाएगी, लोग सब कुछ भूल जाएंगे।
तुम तुम यंग और टैलेंटेड हो। आए दिन सेलिब्रिटीज की लाइफ में ऐसे स्कैंडल्स होते रहते हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है।
पर क्या तुम्हें इसके बारे में कुछ पता है?
लाइव टीवी पर मुझे इस तरह एम्बैरेस करने के बाद मेरे सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं। मेरा करियर खत्म हो चुका है, वो पानी में जा चुका है।
बस इतनी सी बात से तुम्हारा नर्वस ब्रेकडाउन कैसे हो सकता है?
टीवी के अलावा तुम और भी कुछ काम कर सकती हो। तुम टैलेंटेड हो, किसी भी फ़ील्ड में अपना करियर बना सकती हो। अब तुम अपनी बहन याना को ही देख लो।
उसका नाम मेरे सामने बिल्कुल मत लेना। ये सब उसकी गलती है। मैं उससे नफरत करती हूँ।
नहीं, वो तुम्हारी बहन है आना। मेरे ख्याल से तुम्हें किसी साइकोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। वो तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा।
मैंने सुना है एक साइकोलॉजिस्ट के बारे में, और वो भी तीन सौ बार। आखिरी दो दिनों में जो मुझे चाहिए वो एक करियर टीवी में।
और ये एक ऐसी कॉमन मिस्टेक है जो हर किसी से अक्सर हो जाती है। ठीक है?
अंदर आ सकता हूँ? मैं बस याना को जॉब के पहले दिन के लिए मुबारकबाद देने आया हूँ।
लेशिया, ये एंड्री है, तुम दोनों पहले भी मिल चुके हो ना?
हाँ, हम एक बार मिले थे, मुझे अच्छी तरह याद है। ये तुम्हारा फियांसे है। ठीक है, अब तुम बाकी का असाइनमेंट कंप्लीट कर लो, कॉन्ट्रैक्ट के बारे में हम बाद में बात करेंगे।
नए ऑफिस में काम करके कैसा लगा?
सब ठीक है, शुरू शुरू में थोड़ा नर्वसनेस हुई थी, लेकिन मुझे वापस आकर खुशी हो रही है।
वापस आकर?
हाँ, मैं यहाँ काफ़ी वक्त बिता चुकी हूँ। जब अपना असाइनमेंट कंप्लीट कर रही थी, तकरीबन पूरा दिन यहीं पर थी।
हम्म हम्म। अच्छी बात है। अब मैं तुम्हारा ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा।
फूल लाने के लिए शुक्रिया।
बाद में मिलते हैं।
ठीक है।
हम्म, देखो, मुझे ये कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन एंड्रयू बहुत क्यूट है। तुम बहुत लकी हो।
मैं हर आसान बात को मुश्किल क्यों कर देता हूँ? मैं मैं उसे साफ बता दूँगा। नहीं, ये सही नहीं रहेगा। ल्यूबा, पहले से खोल लेता हूँ। ल्यूबा, मुझसे शादी करोगी? बस इतना ही तो कहना है। अब तय हो गया। उसके अंदर आते ही मैं उसे प्रपोज कर दूँगा।
तो इसमें बुराई क्या है? साइकोलॉजिस्ट से सलाह लेना कोई बुरी बात नहीं होती।
शायद वो भी सही कह रही है क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आना के पास डेनिस है।
हाँ, जिंदगी में कोई ऐसा होना चाहिए जो तुम्हें सपोर्ट करे। अच्छा जीवन साथी पाना बहुत मुश्किल होता है।
लियोबा, पता नहीं मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसा कब आएगा जो मुझे प्यार करेगा, मुझे मूवीज़ दिखाने ले जाएगा, मेरे लिए फूल लाएगा और फिर एक दिन वो मेरा हाथ पकड़कर मेरी आंखों में आंखें डालकर मुझसे कहेगा, जोरियाना प्लीज़ मुझसे शादी कर लो।
<laughs> तुम अभी बच्ची हो, ये सब फिल्मों में ही अच्छा लगता है। असली जिंदगी में किसी लड़की का हाथ मांगने के लिए मर्दों में अ, कलेजा होना चाहिए, हिम्मत होनी चाहिए। लड़का ऐसा हो गया मना ना कर पाए।
हाँ तुम ठीक कह रही हो। रियल लाइफ प्रपोजल तो सच में यादगार होना चाहिए।
हम्म।
गर्ल्स, आज तुम्हारी बातें खत्म होगी या नहीं?
कम इन
क्या तुमने मुझे बुलाया?
प्लीज। तुम्हारे काम के पहले दिन के लिए तुम्हें बहुत बहुत मुबारकबाद।
तुम्हारा शुक्रिया।
कैसा जा रहा है? मुझे पता था जिस लड़की ने इस टेस्ट को इतनी आसानी से पास कर लिया उसे क्या प्रॉब्लम हो सकती है भला। मैं तुम्हें कुछ काम देना चाहता हूँ। क्या तुम कुछ हमारी सेल्स के वैल्यू को इंक्रीज करने के लिए कुछ सजेशंस दे सकती हो? इसे अपना पहला टेस्ट समझो। अगर तुमने ये कर लिया तो मैं तुम्हें अच्छा खासा बोनस दिलवा सकता हूँ। क्या ये डील अच्छी है या फिर मैंने कुछ ज़्यादा ही डिफिकल्ट टास्क दे दिया है?
अब मुझे चैलेंजेस पसंद है। अब मैं चलती हूँ।
हाँ बिल्कुल। अगर तुम्हें कुछ पूछना है या कुछ डिस्कस करना है तो हम कभी भी डिस्कस कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं बिज़ी हूँ, लेकिन लंच पर या तुम्हें जैसा सूट करे, जैसा तुम चाहो। क्या ख्याल है तुम्हारा? क्या तुम फ्री रहोगी?
हाँ, अगर मुझे कुछ पूछना होगा तो मैं पूछ लूँगी। अब, अब मैं चलती हूँ।
मैं स्टूपिड हूँ। मैं ये सब क्यों कर रहा हूँ? मैं बार बार उसे देखने की एक्सक्यूजेस क्यों ढूंढ रहा हूँ? वो मेरी वाइफ की बहन है।
मैं जानती हूँ अब मैं तुम्हारी कुछ नहीं लगती हूँ। तुम्हारे लिए मैं सिर्फ तुम्हारी बीवी की बहन हूँ। अब मैं तुम्हारे ख्वाबों की वो मलिका नहीं रही, ना ही वो लड़की जिससे तुम शादी करना चाहते थे। मैं ये सब कैसे बर्दाश्त कर पाऊंगी? तुम्हें कैसे एहसास दिलाऊं कि तुमने कितनी बड़ी गलती कर दी।
आज मैं बहुत खुश हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। घर पर रहने का अपना एक अलग ही सुकून और मजा है।
परिवार के साथ वक्त बिताने में अलग ही सुकून मिलता है। लेकिन ये बात मुझे तब समझ में आई जब मैं बूढ़ा हो चुका हूं।
बिल्कुल, लोगों को इस बात की वैल्यू एक उम्र पे ही होती है।
लेकिन अक्सर लोगों को अक्ल उम्र बीत जाने के बाद ही आती है।
और कभी कभी लोग ये भूल जाते हैं कि एक सुखी परिवार चलाने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स डालने पड़ते हैं।
ना, तुम खुश नसीब हो कि अब तुम्हें अपने पति के साथ ज्यादा वक्त बिताने का मौका मिला है। इस मौके का फायदा उठाओ, अपनी उदासी को खुशी में बदलने की कोशिश करो। और वैसे भी तुम उम्र के उस पड़ाव पर हो जब तुम्हें बच्चे के बारे में सोचना चाहिए।
मैं इसके बारे में ज़रूर सोचूंगी, पर शायद बाद में। एक्सक्यूज़ मी, मेरा सर दुख रहा है, मैं जाकर थोड़ी देर सो जाती हूँ।
वेल, इसके लिए अपने करियर को भुलाकर फैमिली लाइफ एंजॉय करना बहुत मुश्किल है।
कोई बात नहीं, उसे थोड़ा वक्त दो। कम से कम उसने इस बारे में सोचने की बात तो की। क्या पता उसे एहसास हो जाए कि फैमिली प्लान करने का यही सही वक्त है, और क्या पता एक साल में मैं अपने परपोतों की शक्ल देख पाऊं।
माँ, आप भी ना। <laughs>
क्या तुम धनिया पाउडर लाना भूल गए थे?
हाँ।
मैं अभी बाहर जाकर लेकर आती हूँ, पाँच मिनट लगेंगे। ठीक है, जल्दी आती हूँ।
अगर मेरे पास ज़्यादा पैसे होते तो मैं अच्छा प्लान बनाता ल्यूबा को प्रपोज करने के लिए। हम्म, यहाँ। हाँ, ये यहाँ। हाँ, और ये तुम्हारे लिए।
पेट्रो,
हम्म,
क्या टेबल नंबर थ्री का ऑर्डर तैयार हो गया है?
कौन सा ऑर्डर?
अरे अभी तो दिया था, तुम इतनी जल्दी भूल कैसे गए?
हाँ।
क्या ये उनका है?
नहीं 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 नहीं, रुको रुको रुको, इसे हाथ मत लगाओ, ये कुछ और है।
मैं जानती हूँ ये टेबल नंबर थ्री का ही ऑर्डर है, शर्माओ मत, मैं इसे ले जाती हूँ। दो।
जोरियाना, ये उनके लिए नहीं है, ये तो किसी और के लिए है। आ, देखो, तुम बाहर जाकर कस्टमर को संभालो, मैं ऑर्डर तैयार करके आता हूँ, ठीक है? तुम्हें अंदर आने की जरूरत नहीं है, बस तुम बाहर रुको, मैं अभी तैयार करके आता हूँ।
मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ।
तुम्हें क्या चाहिए?
कैसी हो हमारी टीवी सुपरस्टार? मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बातें करनी है।
मुझे कोई बात नहीं करनी, तुम्हारी बात नहीं सुननी।
अब तुम मेरी बात कान खोल के सुनो। आधे घंटे में तुम मेरे घर पहुँच रही हो, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, ओके?
नहीं नहीं, इसमें भी नहीं।
अरे क्या तुम उन कस्टमर्स को भूखे मारना चाहते हो? अ, ये सब क्या है?
जोरियाना, मैं तुम्हें सब बता दूंगा।
मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है।
ठीक है, सुनो, मैंने अपनी एक बहुत खास चीज खो दी है, मैं उसी को ढूंढ रहा हूँ।
उस चीज के साथ शायद तुम्हारा दिमाग भी खो गया है। क्या तुम जानते हो आज तुम अजीब सी हरकतें कर रहे हो?
मैं तुम्हें बाद में बता दूंगा, अभी मेरी बात सुनो। मैं ल्यूबा को एक अलग तरीके से प्रपोज करना चाहता था, फिर मैंने तुम दोनों की बातें सुनी तो पता चला कि ल्यूबा चाहती है कि उसे कोई खास तरीके से प्रपोज करे। तो मैंने जो उसके लिए रिंग खरीदी थी उसे कुकी में डाल दी और वो खो गई।
अ,
ये वाली भी नहीं है। प्लीज तुम मेरी मदद करो। ये भी नहीं है।
पेट्रो,
क्या?
मेरे ख्याल से ये वही है।
हाँ, मिल गई। यही है। हाँ, हाँ, यही है। ल्यूबा यहाँ आने ही वाली होगी और मैंने अभी तक कुछ तैयार नहीं किया है। कस्टमर भूखे होंगे।
अ, कोई बात नहीं, मैं सब संभाल लूंगी। मैं उनसे कह देती हूँ कि अगर वो पंद्रह मिनट और इंतज़ार कर लेंगे तो मैं उन्हें बहुत बड़ा डिस्काउंट दे दूंगी। देखो, अगर तुम प्रपोज करने वाले ही हो तो मुझे नहीं लगता कि उसे ऐसी शोबाजी कभी पसंद आएगी।
क्या कहना चाहती हो?
अब मैं बाकी बातें तुम्हें बाद में समझाऊंगी।
हाँ हाँ ठीक है। हाँ, हाँ,
मैं थोड़ी देर के लिए सिटी सेंटर जा रही हूँ।
लेकिन डॉक्टर ने तुम्हें मना किया है।
डॉक्टर ने मुझे खुश रहने की सलाह दी है। मैं अपने दोस्तों से मिलने जा रही हूँ, मेरा मूड ठीक हो जाएगा। चिंता मत करो। क्या जर्नलिस्ट अभी भी गेट पर हैं?
नहीं, बाहर कोई भी नहीं है। आज सुबह थोड़े बहुत जर्नलिस्ट खड़े थे, लेकिन थक हार कर वापस चले गए।
ठीक है, बाद में मिलते हैं।
हाँ।
कैसी हो हमारी टीवी सुपरस्टार? तुम कमाल लग रही हो।
बकवास बंद करो। तुम्हें क्या चाहिए?
तुम्हें यहाँ शिकायत करने के लिए बुलाया है। मैं बहुत परेशान हूँ।
क्या तुम्हारा हो गया? मैं जा रही हूँ।
मेरी बात सुनो, तुम्हारी वजह से मुझे परेशानी हो रही है, मुझे देश छोड़ के जाना पड़ रहा है। मेरे कंपटीटर्स मेरा जीना हराम कर रहे हैं, मुझे और पैसे चाहिए। क्या तुम्हें ज़रा भी अंदाज़ा है उस रिश्वत वाले केस को दबाने के लिए उन्होंने कितने पैसे मांगे हैं?
मेरे पास जो था मैंने सब दे दिया।
उतने काफ़ी नहीं है। तुमने मुझे बहुत कम पैसे दिए हैं, मुझे उन्हें अपनी जेब से पैसे देने पड़ रहे हैं।
ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनो। अगर तुम्हें लगता है कि तुम मुझे अपनी मर्जी के मुताबिक धमका सकते हो तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। मैं तुम्हें अब एक फूटी कौड़ी नहीं दूंगी। और अगर तुम मुझे इस तरह ब्लैकमेल करते रहोगे तो तुम ही सबसे पहले जेल में जाओगे। मैं इस बात की गारंटी देती हूँ। ये बातचीत खत्म हो चुकी है।
एंड्री के कंप्यूटर पे तुम्हारा एक बहुत ही प्यारा वीडियो मिला मुझे। मैं हैरान था कि उस कंप्यूटर में आखिर ऐसा क्या था जिसके लिए तुम कुछ भी करने के लिए तैयार थी। सो मैंने देखा, कमाल का वीडियो है। क्या तुम जानती हो उस पेन ड्राइव में क्या है?
तुम मुझसे भाग क्यों रहे हो? मुझे पता है कि तुम मुझे चाहते हो। मैं ये फील कर सकती हूँ। मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनना चाहती हूँ। मुझे पता है कि तुम मुझे चाहते हो।
और क्या तुम डेनिस को डिवोर्स देकर मेरे साथ घर बसाना चाहोगी?
फिफ्टी थाउजेंड यूएस डॉलर्स, वरना तुम्हारा ये हॉट वीडियो मैं ऑनलाइन अपलोड कर दूंगा।
<laughs> आगे बढ़ो। मैं तुम्हें बताती हूँ कि ये फेक है।
<laughs> क्या तुम्हारा पति भी इस बात पर यकीन कर लेगा?
मैं तुम्हें पैसे नहीं दे पाऊंगी। मैं बहुत बड़ी मुसीबत में हूँ। मेरे शो के फेल होने के बाद मुझे काम से निकाल दिया। सबने मेरे साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया। मुझे नहीं पता कि अब मुझे पैसे कहाँ से मिलेंगे।
तुम कहीं से भी लेकर आओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये तुम्हारी प्रॉब्लम है। और मेरी सलाह मानो तो मुझे धोखा देने की कोशिश भी मत करना। मैं तुम्हें एक महीने का वक्त देता हूँ। अगले एक महीने की पहली तारीख को अगर मुझे पैसे नहीं मिले तो पूरी कंट्री तुम्हारा वीडियो देख लेगी। फिफ्टी थाउजेंड यूएस डॉलर, बस इतना ही देना है।
है ना, मैं तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ। मेरे पास बेकरी को इम्प्रूव करने के लिए बहुत से नए आइडियाज़ हैं। तुम्हें वक्त मिले तो आज शाम को मिल सकते हैं। बोलो क्या ख्याल है?
हाँ, मिलना तो मैं भी चाहता हूँ, लेकिन आज मैं बहुत बिजी हूँ।
अ, अ, मुझे तो लगा था हम आज मिलेंगे।
मैं काम कर रहा हूँ, आज नहीं मिल पाऊंगा।
है ना, मैं तुमसे एक और बात पूछना चाह रही थी। अ, कैटरीना मैडम और मैं, अ, अ, मेरा मतलब है जो मेरी को ओनर है, हम जल्द से जल्द उस जगह की फर्निशिंग और डेकोरेशन को स्टार्ट करना चाहते हैं। क्या तुम हमारी मदद करोगे? हम्म?
हम्म।
<laughs> सच में है ना? है ना, तुम बहुत ही <laughs> मुझे तो समझ में नहीं आ रहा तुम्हारा शुक्रिया कैसे अदा करूं। अ, जब फ्री हो जाओ मुझे कॉल करना। हाँ।
हम्म।
हम्म, हैना ने मुझे कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्टर्स का नंबर देने का वादा किया है जो वर्ल्ड क्लास काम करके देंगे, वो भी कम प्राइस में।
मैं तुम्हारे हैना से मिलने बहुत बेताब हूँ। काफी तारीफ सुनी है, अच्छा लगेगा।
दिखने में भी अच्छा है।
हम्म।
<laughs> खाना जल जाएगा।
तू घबरा क्यों रहा है? तेरे अगले महीने के खर्च निकल चुके हैं। स्माइल कर यार।
ये तुम्हारे लिए है Yana.
थैंक्स।
क्या तुमने कुछ सोचा है कि तुम ऑफिस में अपना पहला दिन कैसे सेलिब्रेट करोगी?
मैंने इस बारे में अभी तक कुछ सोचा नहीं।
मेरे पास बहुत सारे कूल आइडियाज है, अगर तुम चाहो तो मैं शेयर करूं।
तुम मेरा आइडिया सुनो, कल हम सबकी छुट्टी है, क्यों ना हम घूमने चलें, हमारी आउटिंग भी हो जाएगी। कल तो बहुत दूर है, हम सब आज ही सेलिब्रेट करेंगे।
मैंने एंड्री को प्रॉमिस किया है मैं उसके साथ डिनर करूंगी।
तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? उसे भी लेती आना, वो भी पार्टी कर लेगा।
ठीक है।
हाँ, अब मैं क्या करूं? इतना तो काफी नहीं होगा। मुझे इतने सारे पैसे कहाँ मिलेंगे?
एंड्री को अभी भी टीवी स्टेशन पर काम है। उसने कहा है वो बाद में हमें ज्वाइन कर लेगा।
ये देखो यहाँ कौन बैठा हुआ है। Hello,
Hi.
Hi.
good evening mister Dennis.
Dennis, मुझे सिर्फ डेनिस कहो, हम काम पर नहीं है।
हाय,
सारा डिपार्टमेंट ही है ये।
हम्म, आज Yana का काम पर पहला दिन था तो हमने सोचा हम सब इसे ट्रीट देते हैं। तुम भी हमें ज्वाइन कर सकते हो।
आइए ना, सेलिब्रेट करते हैं।
नहीं, मुझे घर जाना होगा। कल सुबह जल्दी उठना है, बहुत सारे काम हैं।
कल तुम्हें कौन सा काम है? कल तो वीकेंड है। प्लीज थोड़ी देर हमारे साथ पार्टी कर लो, फिर तुम घर जाना चाहोगे तो वादा कर दियो तुम्हें रोकेंगे नहीं। रुक जाओ ना, लेट्स पार्टी। बस थोड़ी देर और रुक जाओ ना।
<laughs> तुम वहाँ खड़े क्यों हो? जब एंट्री आएगा हम उसके लिए जगह बनाएँगे। बैठ जाओ। थैंक यू। मैं तो शैंपेन ऑर्डर करने वाली हूँ Yana.
हाँ, क्यों नहीं।
मुझे भूख लगी है, ड्रिंक ऑर्डर करने के पहले कुछ खाना मंगवाए, चलेगा?
ठीक है।
ठीक है। <laughs>
मैं उसे दो बार डिनर के लिए बुला चुका हूँ। दोनों बार उसने कहा कि वो आएगी, लेकिन अभी तक वो अपने रूम से निकली नहीं है।
कहीं आना फिर से कोई प्रॉब्लम न खड़ी कर दे। और डेनिस भी हर वक्त काम छोड़कर घर में तो नहीं बैठ सकता।
तो वो कहाँ है?
उसने कहा वो किसी कलीग के साथ बाहर जा रही है।
इस वक्त क्या जरूरत थी? दिन में क्या कम वक्त मिलता है काम करने के लिए? अब तो उसे जल्दी घर आ जाना चाहिए। बस बहुत हो गया, मैं खुद जाकर उसे यहाँ लेकर आती हूँ। अगर वो नहीं आई तो फिर हम उसके कमरे में बैठकर डिनर करेंगे।
मुझे माफ कर देना, मैंने तुम्हें इतनी देर तक वेट कराया। मैं ये सोच रही थी, मुझे अपने ऑफिस में वापस काम पर जाना है।
ऑफिस जाना है?
इतनी जल्दी? लेकिन डॉक्टर ने तुम्हें स्ट्रेस लेने से मना किया है, तुम्हें आराम करना चाहिए।
हाँ, मुझे पता है उसने क्या कहा, लेकिन मुझे खुद को बिजी रखना होगा। काम मुझे डिस्ट्रैक्ट करेगा अनप्लेजेंट थॉट्स और मेमोरीज से। और मेरी बहन को जॉब मिल गया है डिपार्टमेंट में, उसे मेरे सपोर्ट की ज़रूरत है।
ठीक है, अगर तुम काम करना चाहती हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मेरी एक शर्त है। एक अच्छे साइकियाट्रिस्ट को यह कहना होगा कि तुम काम करने के लिए परफेक्ट कंडीशन में हो।
हम्म।
Hello everybody.
Hello.
Hi.
Hi.
Dennis, तुम खड़े क्यों हो? यहाँ आ जाओ, देखो कितनी जगह है। तो बताओ, तुम दोनों शादी कब करने वाले हो?
बहुत जल्दी करने वाले हैं।
हम इंतजार कर रहे हैं।
तुम्हें क्या हुआ? तुम थक गई हो?
शैंपेन?
नहीं नहीं, मैं ड्राइव करने वाला हूँ, ड्राइव करने वाला हूँ।
मैं पी लेती हूँ।
नहीं नहीं नहीं, ये ये तुम्हारा है।
प्लीज़ मुझे ये बताओ कि तुम दोनों मिले कैसे थे?
हम शूट पर मिले थे।
आ, <laughs> और फिर क्या हुआ? क्या तुम दोनों को पहली नज़र में ही प्यार हो गया था?
मुझे कुछ याद नहीं है।
जब मैंने इसे पहली बार देखा तभी समझ गया था कि यही लड़की मेरी बीवी बन सकती है।
टू लव, टू लव।
सच्चे लव के लिए।
<laughs> जब सच्चा प्यार हो जाता है तो दो लोगों को चुंबक की तरह अपनी तरफ खींचने लगता है। अगर वो एक दूसरे से दूर जाना भी चाहे तो जा नहीं पाते हैं। उनका वो सच्चा प्यार उन्हें फिर से मिला ही देता है, अलग नहीं होने देता। तुम्हें भी आना के साथ ऐसा वाला ही प्यार हुआ था क्या डेनिस?
हाँ हाँ बिल्कुल वैसे ही था।
मैं सच कहूँ तो मैं पिछले कई सालों से डेनिस और आना की लव स्टोरी को फॉलो करती आ रही हूँ। टाइम से इन दोनों को एक साथ देख रही हूँ, है ना? और क्या तुम जानते हो, जब डेनिस कंट्री से बाहर स्टडी के लिए चला गया था तो इन दोनों का ब्रेकअप हो चुका था, लेकिन मुझे मुझे पूरा यकीन था कि ये दोनों आने वाले वक्त में शादी ज़रूर करेंगे, क्योंकि प्यार में बहुत ताकत है जो किसी और शय में नहीं होती। जीत सच्चे प्यार की होती है और वही हुआ। मैं कितनी लकी हूँ कि मैं मोहब्बत में डूबे हुए लोगों के बीच बैठी हुई हूँ। तुम सब कितने खुशनसीब हो, तुम तुम और तुम और तुम भी। मैं और नज़ार कभी भी नहीं, ना ना। लेकिन क्यों नहीं? मैं और नज़ार कभी डेट नहीं कर सकते, नेवर, सीरियसली।
हम दोनों के बीच ऐसा कुछ भी नहीं है।
चुप रहो, तुम किसे बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रही हो? मैं दूर से देखकर बता सकती हूँ कि कोई किसी से प्यार करता है या नहीं, और तुम दोनों को देखकर तो साफ पता चलता है कि तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो। क्यूट कपल हो।
ज्यादा मुश्किल काम मुझे ही क्यों करना पड़ता है? तुम लोगों को क्या मैं टर्मिनेटर लगती हूँ?
लियोबा, अम, पेट्रो पूछ रहा है तुमने मसाले कहाँ रखे हैं? क्या तुम उसे बता सकती हो कहाँ रखे हैं?
अब इसे ये भी मैं ही बताऊं। जरा ध्यान से देखो, तुम्हें मिल जाएगा। आंखों का इस्तेमाल करो।
वो बेचारा हर जगह ढूंढ चुका है।
मेरे बिना कोई कुछ काम नहीं कर पाता। आज इसे सबक सिखाती हूँ।
लियोबा, मैं जानता हूँ तुम्हारे साथ जिंदगी बिताना बहुत मुश्किल है। रुको रुको, बुरा मत मानना, मैं कुछ और कहना चाहता हूँ, प्लीज मेरी बात सुनो। मैं मेरा मतलब मैं, मैं तो चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ रहो, लेकिन मैं तुम्हें वो सब नहीं दे पाऊंगा। जैसे कि महंगा घर, महंगी गाड़ी, मैं उतना अमीर आदमी नहीं हूँ, लेकिन आ, आ, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करूँगा। आ, मैं मैं दिल का बहुत अच्छा आदमी हूँ। मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा।
मैं तुमसे प्यार करता हूँ। रुको रुको, अंगूठी लेने दो।
मेरी तरफ से हाँ है।
<laughs> मुझे लगता है आज मैंने कुछ ज़्यादा ही पी ली है। नज़ार और ओलेना कहाँ है?
वो दोनों घर चले गए हैं। ध्यान से चलो।
<laughs> चलो अच्छा ही है, उन्होंने मेरी ये हालत नहीं देखी है।
कोई बात नहीं, ये सबके साथ होता है। शैंपेन बहुत स्ट्रॉन्ग ड्रिंक है।
मेरा पर्स कहाँ है?
तुम घबराओ मत, मेरे पास है।
मैं ड्राइव नहीं कर पाऊंगा, मैं टैक्सी के लिए कॉल करता हूँ।
पर टैक्सी क्यों? मैंने ड्रिंक नहीं की है। मैं ड्राइव करके जाने वाला हूँ, तुम लोगों को ड्रॉप कर सकता हूँ। अभी आता हूँ।
माफ करना, मेरी वजह से तुम लोगों को दिक्कत हो रही है। तुम्हारा शुक्रिया। तुम्हारा भी शुक्रिया।
आराम से।
तुम नहीं होते तो मेरा क्या होता।
घर पहुंच के मुझे कॉल करना, ओके?
हाँ।
मंडे को मिलते हैं।
अब तुम भी घर चले जाओ।
कितनी प्यारी रिंग है। क्या तुम्हें ये पसंद आई?
हाँ, बहुत अच्छी है। आपको मुबारक हो।
खैर, पता तो मुझे पहले से ही था कि वो मुझे प्रपोज करेगा, लेकिन मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि इतना रोमांटिक होगा सारा माहौल। उसने ये सारी डेकोरेशन खुद की थी, सब कुछ परफेक्ट था, कैंडल्स, रोजेस, पेटल्स, सब बहुत अच्छा था। एक मिनट, क्या ये प्लान तुमने बनाया था?
क्या हुआ? ओके ओके, मैं तुम्हें सब बताती हूँ। अब सुनो, उसने ये रिंग कहीं खो दी थी और मैंने उसे ढूंढ कर दी, और वो बड़ा ही बचकाना प्लान बना रहा था। मैंने उसे मना कर दिया। देख क्या रही हो? उसका वो प्रपोजल तुम एक सेकंड में रिजेक्ट कर देती। मुझे तुम्हारी पसंद अच्छी तरह से पता है।
मतलब तुम ये पहले से जानती थी।
<laughs>
फिर भी तुमने मुझे कुछ नहीं बताया। अभी बताती हूँ तुम्हें। भाग कहाँ रही हो? रुको,
बस करो, मुझे सजा दे ली।
नहीं छोड़ूंगी।
ओके ओके, बस करो।
पर उसने जिस तरह प्रपोज किया, मैं मैं सच में बहुत खुश हूँ। <laughs> बहुत अच्छी रिंग है।
मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ जितना जितना मैंने आज तक किसी के साथ नहीं किया है। मुझे पहली नज़र में ही तुमसे प्यार हो गया। अपना जवाब हाँ या ना में देना जान। क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
पेत्रो अच्छा इंसान है।
और मैं अच्छी वेडिंग प्लानर हूँ।
देखो अब भागने का कोई रास्ता नहीं बचा है। क्या तुम खुश हो?
<laughs> खुश तो मैं शादी के बाद होंगी, लेकिन अभी मैं आसमान में उड़ रही हूँ। अभी हमें शादी की तैयारी करनी चाहिए, कार्ड्स छपवाने चाहिए।
तुमने तो पहले से प्लान कर रखा था। क्या तुम कई सालों से इसका इंतज़ार कर रही थी?
इंतजार और मैं? <laughs> हाँ, मैं कर तो रही थी। शादी करने का इंतजार कर रही थी। सोच रही थी कब मेरी शादी होगी। शादी होगी तो मैं ये करूंगी, मैं वो करूंगी। अब चाहे जो भी हो, सब कुछ अच्छा ही होगा। बस रोमांस होगा और अच्छे अच्छे कपड़े होंगे। ड्रेस से आ, मुझे याद है मैंने इंटरनेट पर एक वेडिंग ड्रेस सिलेक्ट की है, देखो कैसी है। यहाँ देखो, लेकिन ये बहुत ही महंगी है।
मुझे दिखाओ। <laughs> ड्रेस तो बहुत अच्छी है। <laughs> अगर तुम्हें ये ड्रेस चाहिए तो क्या मैं अपनी कार बेच दूं और तुम्हारे लिए ये ड्रेस खरीद दूं?
<laughs> तुम सही कह रहे हो, ये ड्रेस मैं एक ही बार पहनूंगी, लेकिन कार तो हम रोज रोज इस्तेमाल कर सकते हैं। और वैसे भी शादी के दिन मैं ऐसी ड्रेस पहनना चाहती थी जो मेरे पति के हार्ट को टच करे। <laughs> हम्म,
यहां से चलें।
लेकिन कहाँ?
हमें औलिया माँ के लिए प्रेजेंट भी तो खरीदना है।
ओह हाँ, मैं भूल गई थी।
चलो। <laughs> चलो चलो।
चलो।
आ गए। तुम्हारी शिफ्ट कैसी थी?
शिफ्ट अच्छी थी। क्या आप ये बताएंगे कि आप मेरे पापा को कब से जानते हैं? और मेरी मॉम को क्या हुआ था? आप उन्हें भी जानते थे ना?
हाँ, लेकिन मैं उसे जान पहचान नहीं कहूंगा। मैं तो उसे जानता तक नहीं था।
तुम्हारे पापा ने इसके बारे में तुम्हें कुछ नहीं बताया?
वो इस बारे में मुझसे बात ही नहीं करते हैं। सच कहूँ तो आज तक उन्होंने मुझे उनकी तस्वीर भी नहीं दिखाई है। मैं कुछ बोलता हूँ तो वो टॉपिक चेंज कर देते हैं।
उसके लिए उसके बारे में बात करना बहुत मुश्किल काम होगा। वो उसे बहुत प्यार करता था।
बस इतना जानना चाहता हूँ कि मेरी माँ की कब्र कहाँ है।
देखिए, बात यह है डॉक्टर साहब, मैं आजकल पहले से बेहतर महसूस कर रही हूँ। ऐसा लगता है कि पिछले दिनों में मेरा वापस जन्म हुआ है। मुझे नहीं लगता कि अगर मैं काम करना शुरू कर दूँ तो दोबारा कभी मुझे नर्वस ब्रेकडाउन हो सकता है।
क्या तुम पहले से बेहतर महसूस कर रही हो आना? अब तुम मुझे ये बताओ कि जब तुम उस इंसिडेंट के बारे में सोचती हो तो तुम्हें कैसा महसूस होता है?
हम्म, तकलीफ होती है, बहुत तकलीफ होती है कि मैंने अपने परिवार को दुख दिया है। उन्हें मेरी फिक्र हो रही है अपने परिवार की खुशी के लिए। मुझे ऐसा लगता है कि अपने करियर का भी त्याग मैं कर ही सकती हूँ। पर पता है क्या, मैं तैयार हूँ ऑफिस में वापस आने के लिए।
तुम वाकई पहले से काफ़ी बेहतर हो। मेरे ख्याल से काम करने में कोई नुकसान नहीं है। और अब तो तुम नॉर्मल हो, काम कर सकती हो। बस इतना ध्यान रखना कि किसी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन से खुद को दूर रखना।
Of कोर्स.
तो ठीक है, मेरी तरफ से तुम ऑफिस जाने के लिए परफेक्ट हो, लेकिन मैं चाहता हूं कि तुम अगले हफ्ते एक बार फिर आकर मुझसे मिलो।
<laughs> Thank you. Of course.
अच्छा ये बताओ, तुम्हारी बहन की तबीयत अब कैसी है? मुझे उसकी फिक्र होती है।
लेकिन क्यों?
इसीलिए क्योंकि सीढ़ियों से गिरने के बाद सिर्फ एक बार ही वो यहाँ पर आई थी, उसके बाद।